हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर पहली बार बात करने वाले एक ऐसे स्टॉक से रिलेटेड। पहला पहली बार ही हम स्टॉक से रिलेटेड बातें करने वाले हैं और पहली बार ही हम एसएमई स्टॉक से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ देख सकते हैं एसएमई है ना, और यहाँ पर मास्टर कंपोन कंपोनेंट लिमिटेड। तो एसएमई स्टॉक होते कौन से हैं, ठीक है ना। वैसे तो इसकी तीन चार तरीके की अलग अलग परफॉर्म यहाँ पर है कि मेन बोर्ड और इसमें क्या फ़र्क होता है, बट स्टिल एसएमई का अगर मैं बात करूँ, स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस होता है, जो कि आप यहाँ पर गूगल भी करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर इसका जो फुल फॉर्म है वो है small and medium enterprises IPO. Small medium मतलब छोटी छोटी जो इंटरप्राइजेस होती है, छोटी कंपनीज होती है, है ना, उसे यहाँ पर एसएमई यहाँ पर स्टॉक्स कहा जाता है। एसएमई आईपीओ भी आते हुए दिखाई देते हैं, जो कि यहाँ पर डेढ़ लाख रुपए के आसपास एक आपको लॉट मिलता हुआ नजर आता है, लॉट साइज में यहाँ पर आते हैं। तो ऐसे ही यहाँ पर एक स्टॉक्स है मास्टर कंपोनेंट लिमिटेड, इससे रिलेटेड बातें करेंगे, इसके फंडामेंटल, इसका यहाँ पर फाइनेंशियल्स, यहाँ पर ये चार्ट क्या कह रहे हैं, वो सब चीज़ से रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट ऑल को नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने में फोकस करना हो। सीखने के लिए मैं हमेशा कहता हूँ वीडियोस है, जाके वीडियोस देखिए, वीडियोस देखेंगे बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर होगी, बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी, इसलिए यहाँ पर वीडियोस देखना जरूरी है। इसके अलावा बारीकियाँ आठ मिनट में नहीं बताई जा सकती, तो बारीकियों के लिए हमने क्या किया है, हमने यहाँ पर एक यहाँ पर पूरा कोर्स है, basics to advance technical research fundamental, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। हमारा ये पूरा कोर्स है, उसे यहाँ पर आप कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर फंडामेंटल, टेक्निकल सब चीज़ से रिलेटेड बातें की जाती है, risk management, risk reward ratio, वो सब पता चलता हुआ नजर आएगा। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाता है। कोर्स कंप्लीट होने के बाद छः महीने से एक साल प्रैक्टिस करनी है, जैसे भी हम आपको बताएंगे उसके अकॉर्डिंग, और उसके बाद आप देखना आपको आपकी जो ट्रेडिंग जर्नी होगी ना वो अलग ही तरीके की होगी। बाकी साथ में काम भी करना है तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Master Components Ltd की। तो मार्केट कैप है 84 करोड़ रुपीस की, ठीक है। जब मास्टर जब हम एसएमई की बात करें ना, एक होता है स्मॉल कैप, स्मॉल कैप से नीचे होता है यहाँ पर माइक्रो कैप, और माइक्रो कैप से भी नीचे होते हैं एसएमई, है ना। तो एसएमई की बात करें तो 84 करोड़ रुपीस का है, तो इसका मतलब क्या है, जिसकी मार्केट कैप कम है। दूसरी बात कि बहुत ज़्यादा रिस्की है, है ना। जब शेयर भाग रहे हैं तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर शेयर कुछ ही टाइम में अच्छे खासा परफॉर्मेंस दे गए। बट मास्टर कंप जब हम यह बात करें ऐसी छोटी कंपनियों से रिलेटेड, तो ये भी हो सकता है कि over a period of time आपको समझ में आए कि कभी शेयर हज़ार रुपये पे पहुंच गया, हज़ार रुपये पे पहुंच गया तो अच्छे रिटर्न मिल गए, और वही हज़ार रुपये वाला स्टॉक दस रुपये पे आ गया कभी, है ना। तो इसलिए रिस्क को भी थोड़ा सा एनालाइज करना है। कंपनी करती क्या है, यहाँ पर देखिए, Master Component Limited is engage in the manufacturing plastic engineering component and sub assemblies. तो यहाँ पर जो प्लास्टिक इंजीनियरिंग जो प्रोडक्ट्स होते हैं ना, ठीक है ना, वो ये कंपनी बनाती हुई नजर आती है। इनकी वेबसाइट पे विजिट करोगे आपको पूरा का पूरा आइडिया नजर आएगा, आपको समझ में आएगा किस तरीके के प्रोडक्ट बनाते हुए नजर आते हैं। दिया था कि activity is moulding material to produce new component for electrical, medical industry and automotive sector. तो यहाँ पर ये सारी जो कंपोनेंट, यहाँ पर Master Components देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके के कंपोनेंट्स है, है ना। और ये सारी की सारी ऐसी सेक्टर को यहाँ पर कैटर करते हुए नजर आते हैं जो कि यहाँ पर डोमिनेटिंग है, अच्छे खासे चलते हुए नजर आते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट, ऑटोमोटिव, है ना, मेडिकल कंपोनेंट। इसके अलावा यहाँ पर देखिए थर्मोसेट मॉडलिंग, तो अच्छा खासा बिजनेस मॉडल है, है ना। आप यहाँ पर देखेंगे इसे तो आपको पूरा का पूरा एक आइडिया नजर आएगा। इनके यहाँ पर देखिए कस्टमर, तो यहाँ पर देखिए श्नाइडर, श्नाइडर इलेक्ट्रिकल्स, है ना, L&T इलेक्ट्रिकल, लियर कॉरपोरेशन, यहाँ पर देखिए इफेक्ट, तो अलग अलग तरीके के बड़े बड़े यहाँ पर इनके क्या है, यहाँ पर कस्टमर्स भी नजर आते हैं। तो अच्छी खासी यहाँ पर कंपनी ये दिखाई देती है, तो जाके एक बार पढ़ लीजिए, आपको पूरा आइडिया लगेगा। अब आते हैं थोड़ा फाइनेंशियल्स के ऊपर। तो देखिए पी थर्टी वन का पी, इंडस्ट्री का पी ट्वेंटी नाइन का है, थोड़ा सा महंगा नजर आएगा, बट स्टिल मैं हमेशा कहता हूँ कि पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, है ना। पी क्या है, जस्ट जब छोटा होता है तो मानते हैं अच्छा होता है, ज़्यादा होता है तो थोड़ा गिर सकता है, वो सब चीज़ होती है, बट स्टिल पी के बेस पे अगर आप काम करोगे तो याद रखिए कभी ना कभी फंस सकते हो। तो पी देखना छोड़ दीजिए। आर ओ सी आर ओ ई को ठीक ठाक है, है ना, बट वो प्राइस के मूवमेंट के साथ साथ आर ओ सी आर ओ ई और ये पी वगैरह मूवमेंट करती हुई नजर आती है, इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। डेट टू इक्विटी की बात करें, डेट फ्री शेयर यहाँ पर नजर आता है और दस की फेस वैल्यू भी है, डिविडेंड कंपनी देती नहीं है। यहाँ पर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो सितंबर दो हज़ार तेईस में ये शेयर आया था, बहुत यहाँ पर कंसोलिडेट किया और उसके बाद जब हम भागा तो लगभग लगभग अच्छे खासे रिटर्न ये देता हुआ नजर आ रहा है। थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कंपनी जैसे कि एसएमई स्टॉक है, तो एसएमई स्टॉक में ना जब रिजल्ट आते हैं तो क्वार्टरली बेस पे नहीं आते, हाफ ईयरली बेस पे आते हैं, इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। तो यहाँ देखिए सितंबर दो हज़ार बाईस, सितंबर दो हज़ार तेईस, है ना, और यहाँ पर देखिए मार्च दो हज़ार चौबीस। तो अभी जो रिजल्ट आया है ना मार्च दो हज़ार चौबीस का आया है, तो इसलिए इसे हम केवल हाफ क्वार्टरली बेस पे ही यहाँ पर कंपेयर कर सकते हैं, सॉरी ईयर हाफ ईयरली बेसिस पे, बट हम यहाँ पर क्वार्टरली या ईयरली बेस पे इसे एनालाइज अभी नहीं कर सकते। बट स्टिल यहाँ पर आप देखोगे तो कंपनी की सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है छः महीने में, है ना। यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी का जो मार्जिन है वो बढ़ रहा है, कंपनी का प्रॉफिट यहाँ पर बढ़ रहा है, और पिछले यहाँ पर आप देखोगे डेढ़ दो साल की ढाई साल की परफॉर्मेंस, तो आपको समझ में आएगा जो पिचासी लाख का प्रॉफिट था वो पहले एक हुआ, एक के बाद वन पॉइंट सिक्स सेवन हुआ। और अच्छे से एनालाइज करना है तो इनकी यहाँ पर रिजल्ट पे जाएंगे ना तो यहाँ पर और ज़्यादा यहाँ पर पता चलता हुआ नजर आएगा कि किस तरीके के यहाँ पर रिजल्ट है। और ईयरली बेस पे यहाँ पर देखें तो आपको समझ में आएगा, जैसे कि मैंने बताया छोटी कंपनी है, ठीक है ना, ऐसा एनालाइज मत करना कि यहाँ पर हज़ार करोड़ की सेल्स होगी या जैसे होगा, बट ये देखिए फिफ्टीन करोड़ से थर्टीन, थर्टीन से एटीन, एटीन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव, तो धीरे धीरे प्रोग्रेस कर रही है और कंपनी यहाँ पर कभी भी घाटे में नहीं रही। ये एक पॉजिटिव चीज़ यहाँ पर इस कंपनी के बारे में अच्छी नजर आती है। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स अच्छे खासे हैं, है ना, नाइनटीन करोड़ के रिजर्व्स हो गए।
बोरिंग थोड़ी बहुत थी, वो बोरिंग इन्होंने पूरी निपटा दी है। इसके अलावा यहाँ पर बात करें कैश की तो कंपनी का लगभग छः करोड़ का कैश पड़ा हुआ है। तो ये सारी पॉजिटिव फिगर यहाँ पर दिखाई देती है, पॉजिटिव कैश फ्लोज दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा देखिए प्रमोटर्स का 72.45% के शेयर है, एज इट इज़ बने हुए हैं। पब्लिक का 27 है, उनमें से 1.2% के शेयर आ रहे हैं। आर्यमान यहाँ पर कैपिटल के पास से यहाँ पर दिखाई देते हैं। यहाँ पर बाइंग सेलिंग कौन कर रहा है वो आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। तो ओवरऑल फाइनेंशियल्स की बात करें तो छोटी कंपनी के हिसाब से काफ़ी अच्छे फंडामेंटल यहाँ पर नजर आते हैं। यहाँ पर बिजनेस मॉडल अच्छा खासा नजर आता है, तो इस कंपनी की तरफ यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दिया जा सकता है। अब बात करेंगे यहाँ पर टेक्निकल की कि टेक्निकल क्या कह रहे हैं, बट उससे पहले आपको हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, वीडियोस को जाके देखिए। वीडियोस को जाके देखेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएगी। बाकी इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो और हमारे कोर्स को ज्वाइन करके ना सीख सकते हो कि किस तरीके से आप आ, पूरा बिजनेस को एनालाइज करके और बहुत सारी चीज़ों को एनालाइज करके अच्छा काम कर सकते हो। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं शेयर की, तो देखिए शेयर आया काफ़ी टाइम यहाँ पर कंसोलिडेशन में बताया और कंसोलिडेशन से जैसे ही निकला यहाँ पर अच्छे खासे धुआंधार नंबर यहाँ पर आ, पैसे बनाता हुआ ये शेयर नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है। अब प्राइस वॉल्यूम एनालिसिस के हिसाब से हम देखें तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर ये शेयर दिखाई देता है, बट मार्केट में अभी क्या है, आज की डेट में स्मॉल कैप मिड कैप में एक अच्छी खासी एक एक परसेंट की गिरावट होती हुई दिखाई दी। ओके, आ, उससे रिलेटेड मैं वीडियो बना नहीं रहा हूँ क्योंकि लोग देखते नहीं है, तो यहाँ पर क्रैश या उससे लेवल से रिलेटेड बातें करना जायज़ नहीं रहेगा। बट स्टिल हम बात करें यहाँ पर अभी, तो यहाँ पर ये शेयर में आठ परसेंट की आज की गिरावट दिखाई दी है। एक अच्छी खासी यहाँ पर जंप यहाँ पर नजर आ रहा था, वो आठ परसेंट की गिरावट यहाँ पर आती हुई दिखाई दी है। तो अभी क्या है, अभी मुझे नजर आता है शायद दो सौ रुपये के आसपास ये शेयर कल की डेट में आपको देखने को मिल जाएगा एक आध दो दिन के अंदर अंदर। और अगर ये शेयर आपको दो सौ रुपये या फिर और अच्छा वन सेवेंटी फाइव इस लेवल पे मिलता है ना, तो मुझे लगता है कि वो एक एक्युमुलेट किया जा सकता है अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी करके, है ना। वहाँ पर एक छोटा सा रिस्क को मैनेज करके, कोई अगर यहाँ पर बाई कर रहा है तो क्या है, एक दो चार पाँच रुपए का स्टॉप लॉस लगाए, कोई यहाँ पर बाई कर रहा है तो भी यहाँ पर दो चार पाँच रुपए का स्टॉप लॉस लगाए, और उस केसेस में जैसे ही यहाँ पर चीज़ें चलनी शुरू होगी पैसा बनेगा। तो अभी क्या दिखाई देता है, अभी दिखाई देता है थोड़ी गिरावट। गिरावट के बाद क्या दिखाई देता है, गिरावट के बाद दिखाई देता है इस एरिया में कंसोलिडेशन। इस एरिया में कंसोलिडेशन के बाद जिस दिन भी ये शेयर इस पर्टिकुलर लेवल से निकलेगा ना, यहाँ पर एक, एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगाइएगा, आपको समझ में आएगा कि शेयर तीन सौ, चार सौ इस तरीके से भागता हुआ नजर आ सकता है। तो स्टॉक एसएमई स्टॉक है, और हमें मैंने पहले भी बताया कि एसएमई स्टॉक की जब भी बात करूं याद रखिएगा रिस्क बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है और छः छः महीने में रिजल्ट आ रहे हैं, तो तो यहाँ पर एनालाइज करना बहुत मुश्किल हो जाता है कि कंपनी यहाँ पर एग्जैक्टली कर क्या रही है, ठीक है ना। और छोटी कंपनी में मैनेजमेंट कभी-कभी फ्रॉड भी निकल आता है, तो वो सब चीज़ को देखना है, है ना। और बहुत ज़्यादा हाइप बन चुका है यहाँ पर एसएमई स्टॉक का। जब बड़े स्टॉक गिरेंगे तो छोटे भी गिर सकते हैं, बट ऐसे ही छोटे स्टॉक्स दो सौ, दो सौ रुपये वाला स्टॉक कब दो हज़ार और बीस हज़ार हो जाएगा वो भी समझ में आपको नहीं आएगा। तो इसलिए सही टाइम पे लेके सही टाइम पे बेचना बहुत ज़रूरी है, है ना। और साथ में यहाँ पर कंपनी के बिजनेस मॉडल को लॉन्ग टर्म के लिए एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है, जो कि यहाँ पर काफ़ी अच्छा और यहाँ पर मजबूत दिखाई देता है। बट स्टिल वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद, और चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल को नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा, COMMENT करिएगा, लाइक करिएगा, नंबर को नोट करिएगा, साथ में काम करिएगा। और यहाँ पर कोर्स करना चाहते हैं कोर्स कर सकते हैं। Thank you so much, God bless.